आज हम करेंगे कवीता भरत राम का प्रेम इस कवीता को हम बहुत ही इंट्रस्टिंग में में बहुत ही मज़िदातरी के से समझने वाले हैं उसरब इतना ही नहीं इसी चेप्टर के exercise question इसी चेप्टर के important question और इसी चेप्टर के mcq type question भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे त आज हमारे साथ अंतक पने रहेगा तो आएए शुरू करते हैं नमस्ते मेरा नाम आशेश है देखो बचो इस कवीता को लिखा है तुलसिदाज जी ने इस पूरी कवीता में क्या बताया है एक बट जल्दी से short में सुन लो ताकि जब मैं line by line explanation करूं तो आपको ये chapter ये poem ब ने बड़े भाई श्री राम के प्रतिक कितना प्रेम निकला प्रेम में क्या-क्या वर्डिंग कहे क्या कुछ उन्नों ने बोला ये सारी बाते हम इस Justum पूरी कवीता में पढ़ने वाले है उस पवित्र स्थान पर जब भरत जी पहुँचे उनको मनाने के लिए तो उस समय क्या बातचीत हो रही है ये बात सब लोगों के सामने हुई या यू कह सकते हो कि बहुत से लोग बहुत से मुनी खास तोर पर मुनी वशिष्ट जी भी वहाँ पर मौजूद थे मुनी वशिष्ट जी ने बहुत कुछ बोल दिया अब बारी आई भरत जी की यानि की भरत को एक इजाज़त दी गई कि अब तुम्हारा नंबर है तुम अब बोल सकते हो उस समय भरत जी क्या कह रहे हैं क्या बोल रहे हैं उसके बारे में यहां से शुरुवात होती है देखत पुल की सरीर सभाभय डाढ़े नीरज नयन ने जल बाढ़े कहब मौर मुनीनाथ निबाहा एही ते अधिक कहू मैं कहा अब यहां पर इन दो पंक्तियों में क्या बताया है ध्यान से सुन लो भरत जी जो बहुत ज़्यादा एक्साइटिड थे रोमांचित थे अपनी बात पुल की धारा थी जो बह रही थी उस समय वो यह कहते हैं कि मेरे मुनी ने यानि विशिष्ट जी ने विशिष्ट जी ने जो बात कह दी है वो पूरी ही कर दी है अब मेरा क्या कहना मतलब मैं अब और क्या कहूं ऐसी ही बात हम इन दो पंक्तियों में पढ़ेंगे उससे प अब यह तो थे शब्दार अब शब्दार था गए तो समझ लेना हिंदी आ गई कैसे ध्यान से सुनते जाओ आपको समझ में आ जाएगा भरत जी रोमांचित शरीर से सभा में खड़े हो गए देखा जैसे जैसे हिंदी आई या जैसे जैसे शब्दार्त हुए वैसे वैसे हिंदी वैसे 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 ब्याक्या बनती चली गई देखो भरत जी रोमांचित शरीर से सभा में खड़े हो गए और उनकी कमल रूपी आखों से प्रेम की जल या प्रेम रूपी जल की बाड आ गई अर्थात अत्य धिक प्रेम बहने लगा आसू आ गए आसू आते हुए उन्होंने क्या कहा कहने लगे कहना मोर मोनीनाथ निबाहा मतलब अब मेरा क्या कहना मोर माने मेरा कहव माने कहना मेरा अब क्या कहना मुनीनाथ निबाहा मुनीनाथ ने पूरा ही कर दिया अब इससे अधिक मैं क्या कहूं मतलब मेरा अब क्या कहना क्योंकि मुनीनाथ ने वशिष्ट जी ने पूरा ही कर दिया क्या मेरी बातों को मैं जो कहना चाहता था उसनों ने वो पहले ही बहुत कुछ कह दिया वो मेरी बात पूरी ही कर दी अब इससे अधिक मैं क्या कहूं ये थी इसकी हिंदी आगे देखिए अगली दो लाइन मैं जाना हूं निजिनात सुभा हूं अपराधी हूं पर को ने काऊ मौपर कृपा सने हूं बिसेखी खेलत खुनिसने गभाई देखी अब इन दो पंक्तियों में क्या पता है पहले सुन लो फिर शबदार फिर इसकी व्याक्या इस तरह से हम हर दो लाइन करेंगे भरत जी इस दो पंकी में कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि मेरे नाथ यानि मेरे स्वामी मेरे राम मेरे राम का सोभाव मैं अच्छी तरह से जानता हूँ इन्हों ने तो कभी अपराधी पर भी अपराधी जो ओते हैं न उन पर भी क्रोध नहीं किया मुझ पर तो क्या क्रोध क दिखाई अर्थात कभी भी ऐसा competition नहीं किया, मुझ पर हमेशा कृपा बरसाई है, यानि अगर मैं हार भी रहा होता था खेल में, तो मुझे जिता दिया ऐसा प्रेम, ऐसा सने मुझे से वो हर बार करते थे, तो मैं इनका सोभाव बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, ये बात कहते है इन दो पंक्ति में, लेकिन शब्दार्फ जरूरी है इसलिए ये भी सुनो, मैं तो मैं ही रह दैगा, जानाओ का मतलब जानता हूँ निजि माने अपने नाथ का नाथ या पर प्रभूर या श्री राम जी के लिए आया है नाथ सुभाव माने सोभाव, तो क्या लाइन मनी मैं जानता हूँ, अपने श्री राम का सोभाव मैं अपने राम, मैं अपने नाथ का सोभाव जानता हूँ, अपराध है हूँ पर कोहू, नै काहू, कोहू माने क्रोध का हुमाने कभी मैंने तो कभी इनको कभी अपराधियों पर भी क्रोध कभी करते नहीं देखा अर्थात ये अपराधी पर भी क्रोध कभी नहीं करते मो पर कृपा सने बिसेखी मो माने मुझ और सने हुमाने सने बिसेखी माने देखा है मुझ पर तो मैंने बहुत सने बहुत कृपा देखी है किसकी? श्रीराम की किसके प्रती? भरत जी के प्रती तो भरत जी कहते हैं कि मुझ पर तो इनकी इतनी कृपा इतनी सने देखी है मैंने खेलत खुनिस खुनिस का मतलब आपरसंता कभ़ों का मतलब कभी भी तो खेलते हुए भी खेलते हुए कभी भी इन्होंने आपरसंता नय माने नहीं देखी माने देखी नहीं दिखाई मतब कभी भी आपरसंत नहीं हुए ऐसा कभी नहीं लगा कि ये मुझसे competition कर रहे हैं या स्परधा कर रहे हैं यह मुझ पर हमेशा कृपा करते थे यहां तक कि बच्पन में भी खेलते वे भी जहां बच्चे आपस में एक competition की feeling लाते हैं या एक दुसरे को हराना चाते हैं लेकिन शीराम जी ने तो मुझ पर वहाँ पर भी अपरसंता नहीं दिखाई तो अब तो क्या दिखाएंगे वो अर्थात शीराम जी मुझ पर घुसा होंगे इस बात को लेकर कि ये मेरी वजह से वन गमन को हो चले गए ऐसा मैं सोच भी नहीं सकता क्योंकि ऐसा कभी हो ही नहीं सकता शीराम जी ने मुझ पर तो हमेशा कृपा ही बरसाई है बच्चों कवी का नाम मैंने क्या बताया था एक बड़ जल्दी से कमेंट करके बताओ देखना चाहता हूं कितने बच्चे मेरी बाते बहुत ध्यान से सुन रहे हैं आगे देखिए अब यहां इन दो पंक्ति में क्या बताया है ध्यान से सुनो बात वही है कि शिशुपन में यानि कि जब हम छोटे थे तब से इनका मेरा साथ हमेशा रहा है इन्होंने मेरा साथ हमेशा दिया है कभी भी मेरे मन को दुखी नहीं किया, कभी भी, अर्थात मैं इनकी वज़े से कभी दुखी नहीं हुआ, हमेशा मुझे पर सनहे रटे थे, और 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 इनका हृदय का ढंग तो मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, ये जब खेल में भी अगर मैं हारता था, तो ये मुझे ह हमेशा जितवाते ही थे, ऐसा है इनका सोभाव, यही बात इस दो पंक्ती में पढ़ेंगे, शब्दा देख लीजिए, सिसुपन माने शिशुपन यानि छोटे पन में, ते माने से, परेहिर रहू मतलब छोड़ देना, संगु माने साथ, कभव का मतलब कभी भी, किनी मोर माने मेरा, भंगु मतलब दुखी करना, इसके अलावा जी का मतलब रिदय, जो ही माने देखी, हारेहू का मतलब हारता हुआ, जितावही, जितवा देना, मोही माने मुझे, अब ये तो थे शब्दात, एक-एक शब को पढ़ते हुए, इसकी हिंदी भी वैसी ही बन जा मेरा मन, यहाँ पर मन आया हुआ है, तो कभी भी मेरा मन किसी भी अवस्था में दुखी नहीं किया, दुखी नयमाने नहीं, यहाँ पर नया आया हुआ है, नयमाने दुखी, सोरी, नयमाने नहीं और भंगु मतलब दुखी करना, तो कभी भी इनोंने मेरा मन किसी भी अवस इतनी रही है, या मेरे प्रभू की रिती, या रिती मतलब बतर धंग, किसका धंग? हृदय का, मैंने इनके हृदय का धंग देखा है, जो ही माने देखी, मैंने इनकी किनकी? मेरे प्रभू की, मेरे प्रभू की हृदय का जो धंग है, वो मैंने देखा है, कैसे? कैसे देखा ह कि हारे हू, हारतावा खेल भी जितवा दिया, किसे मोही मुझे, मुझे इन्होंने हारतावा खेल भी जितवाया है, अर्थात मुझे कभी दुखी या मुझे कभी दुख अनुभव नहीं होने दिया महुसनेहिक संकोच बस सनमुख कहीन बैन दरसन तृप्त ने आजू लागी पेम पियासे नैन अब इन तोपंक्तियों में क्या पताया ध्यान से सुनो भरजीब सभा में उपस्थित सभी लोगों को कहते हैं कि मैंने सनेहिके संकोच बश यानि इतना सने मुझे इन से मिला कि मैंने कभी भी इनके सामने कुछ कहा ही नहीं अर्थात कभी इनका विरोध नहीं किया कभी भी आस तक भी और एक बात और भी कहते हैं कि मेरे प्रभू श्री राम के दर्शन के लिए तो मेरी आत्मा हमेशा ही प्यासी रहती है अर्थात मीरी आखें हमेशा इनके दर्शनों के लिए तरस्ती रहती है ऐसा ही कुछ हम यहाँ पर पढ़ेंगे शब्दार देख लीजे ताकि हिंदी और अच्छे से समझ में आए हिंदी मतलब व्याक्या महू का मतलब मैंने भी सिने मतलब सने यानि प्रेम संकोच सकोच रिखा हुआ है इसका मतलब वतना है संकोच सन्मुक अच्छा यह जो अलग अलग वर्डिंग लिखी गई है आजीब आजीब आपको लग रही होंगी समझ में भी कम आ रही होंगी दरसल ये अवधी भाषा में लिखी गई कवीता है तो अवधी भाषा जिसकी हमें व्याख्या करनी है जिसकी हमें हिंदी करके व्याख्या करनी है तो ऐसा ही कुछ हम कर रहे हैं ध्यान से सुनते जाईएगा महू का मतलब मैंने भी सिने का मतलब सिने सकोच मतलब संकोच, सन्मुक मतलब सामने, बैन मतलब बोला, दर्शन का मतलब दर्शन, त्रिप्त का मतलब त्रिप्त, लेकिन त्रिपित का मतलब, यहां त्रिपित लिखा हुआ है, लेकिन इसका मतलब होता है त्रिप्त, और यहां इसका दूसरा मतलब होता है संतुष्टो आजुलागी आज तक प्रेम मतलब प्रेम प्यासे मतलब प्यासे नैन मतलब आखें अब इसकी हिंदी देखो कवी कहते हैं कि कवी के द्वारा कही गई भरत ने क्या बात कही कवी के माध्यम से भरत जी ने क्या कहा कवी के माध्यम से का मतलब क्या है क्योंकि कवी ने यहाँ लिखी है तो जिदा जी नहीं कविता लिखी है इसी लिए इसी लिए इसी लिए अभी हम ऐसा लिख सकते हैं कि कवी के माध्यम से भरत जी कह रहे हैं कहें भरत जी रहे हैं लेकिन लिखी तो कवी नहीं है ना बताया तो कवी नहीं है तो कवी के माध्यम से कह सकते हैं तो क्या कहा महू का मतलब मैंने भी सने मतलब सने मैंने भी सने के संकोच के वश में होकर अर्थात मुझे इतना सने मिला कि मैंने इनके सामने कभी भी कहीं भी बोला ही नहीं बोला नयमाने नहीं क्योंकि मेरी हिम्मत ही नहीं थी मेरे इतना स्रही मिल रहा था यहां से दर्शन त्रिपित मतलब मेरी आखें आखें आगे आएगा वैसे तो लेकिन यहां से हम पढ़ रहे हैं देखो दर्शन इनके दर्शनों से त्रिपत ने माने नहीं आज तक आज तक भी मेरी आखें इनके दर्शनों से त्रिप्त नहीं हुई है अर्थात संतुष नहीं हुई है मेरा मन करता है कि मैं इन्हें देखता ही जाओं देखता ही जाओं इनके दर्शनों की लालसा मेरे मन में हमेशा रहती है मेरी आखें इनके प्रेम क प्यासी हमेशा रहती हैं, ये बात इस दूसरी लाइन में लिखी दी, आगे देखिए, बिधी ने सके हूँ सही मोर दुलारा, नीच बीचू जननी मिस पारा, यहू कहत मोही आजूने सोभा, अपनी समझूई साधू सुची को भा, भरत जी कहते हैं कि शिराम जी ने मेरे प् माता को बीच में लेकर, या यूँ कह सकते हैं कि मेरी माता के बहाने हमें अलग कर दिया, धरसल माता के प्रती भरत जी के क्या विचार हैं, वो अब शुरू होते हैं, माता मतलब कह कई, भरत जी अपनी माता कह कई के प्रती क्या विचार रखते हैं, वो ध्यान से सुनो, ज कहना मुझे शोभा नहीं देता ऐसा दूसरी लाइन में लिखा गया है लेकिन क्यों नहीं देता शोभा इसका क्या कारण है वो तो हम आगे पढ़ेंगे आने वाली पंक्तियों में अभी जितना पढ़ा जितना समझा उसके शबदार देख लीजिए ताकि और अच्छे से समझ में देखो विधी का मतलब विधाता और सकयू का मतलब सका यानि सकना या सकता सही का मतलब सहन मोर माने मेरा दुलारा मतलब दुलार बिचू माने बीच में जननी का मतलब माता मिस का मतलब बहाने से पारा मतलब लेकर यहू का मतलब यह है, मोही मुझे, सुची माने पवित्र, भा माने हुआ, बाकी शब्दार्त आसान थे, आप समझ जाएंगे, देखो, विधाता नै सके, यानि क्या नहीं सके, सेहन, सेहन नै कर सके, किस बात को लेकर, मेरा दुलार, मोर दुलारा मतलब मेरा दुलार देकर, विधाता ये बात सहन कर ही नहीं सके, कि श्री राम इनको इतना दुलार कैसे कर रहे हैं, ये बात विधाता से सहन ही नहीं हुई, नीच बीचू, जननी, जननी यानि माता, माता को बीच में, बहाने से लेकर, हमें अलग कर दिया, हमें अलग कर दिया, ये अपनी तरफ से ल यहू कहत मोही आजूने सोभा यह कहते हुए मुझे आजूने सोभा ये बात मुझे शोभा नहीं देती क्या शोभा नहीं देती यानि अच्छी नहीं लगती क्या अच्छी नहीं लगती कि अपनी समझी यानि मैं अपनी समझ में तो मैं साधू हूँ और मेरी माता को बुद् अब ये दो लाइन में क्या बताया है उससे पहले सुभाव का मतलम मैंने क्या बताया था थोड़ी दिर पहले ही बताया था एक बचल दी से कमेंट करके बताओ देखना चाता हूं कितने बच्चे मेरी बाते बहुत ध्यान से सुन भी रहे हैं और याद भी कुछ-कुछ होता देखते हैं लेकिन अब इन दो पंक्ती में ध्यान से सुनो क्या कहा भरत जी कहते हैं कि मैं तो पवित्र साधू हूं और मेरी माता को भुद्धी है अर्थात उसमें बुद्धी नहीं है उसकी बुद्धी मारी गई खतम हो गई है ऐसा कहना मेरे लिए करोडों दुराचार है अर्थात मेरा वहवार इससे बेकार हो ही नहीं सकता अगर मैं ऐसा कहता हूं तो क्या कभी मोटे चावल से उत्तम चावल निकल सकता है मतलब एक प्रकार होता है कोदव चावल का ही एक प्रकार है वो क्या कोदव सुसाली उत्पन कर सकता है कोदव का मतलब मोटा चावल स सुसाली का मतलब होता है एक उत्तम धान या उत्तम चावल क्या बुरा चावल अच्छा चावल उत्पन कर सकता है नहीं क्या काली गोगा क्या कभी मोती उत्पन कर सकता है नहीं अर्थात ये सब चीज ऐसी हैं जिन से कोई अच्छी चीज उत्पन नहीं हो सकती तो क्या मैं अ माता को अगर मैं बेकार कहूं तो क्या मैं पवित्र हो सकता हूं। ऐसा कभी नहीं हो सकता। जैसे मोटे चावल में से कभी उत्तमधान उत्पन नहीं हो सकता। ऐसा ही कुछ यहां पर हम बढ़ेंगे। मातू मतले माता मंदी का मतलब कम बुद्धी हो जिसमें सुचाली माने सदाचारी और का मतलब हमेशा के लिए याद रख लो बार बार आता है और मतलब हृदे। असमन यह है आनत माने लाना, कोटी माने करोडो, कुछाली माने दुराचार। अब पहली लाइन की हिंदी देख लो फिर आगे की बात पढ़ेंगे। माता को कम बुद्धी कहना, मैं साधू सुचाली, मैं तो साधू हूँ, सदाचारी हूँ, अर्थात मैं तो बहुत अच्छे आचरन वाला और मेरी माता कम बुद्धी वाली है, ये बात मेरे हृदे में लाना, मेरे हृदे में लाना करोडो दुराचार के बराबर है, बाली सुसाली, बाली सुसाली का मतलब उत्तमधान, क्या कभी मोटा चावल उत्तमधान उत्तपन कर सकती है, फल, फलना, यानि फल सकती है, कभी ऐसा हो सकता है, नहीं न, ऐसे ही संबुक काली, काली जो संबुक है, यानि काली या गोगा, काली गोगा, क्या मोती उत्तपन कर स सकता हूं ऐसा कभी नहीं हो सकता मैं अपनी माता को बुरा बोल ही नहीं सकता ये बात अपनी माता के प्रति कहते हैं ये मेरे विचार है अब इन दो पंक्ती में क्या बताया है ध्यान से सुनो कि मैं अपनी माता को सपने में भी दोश नहीं दे सकता मेरा दुरभाग्य तो समुद्र से भी गहरा है मतलब मेरा दुरभाग्य इतना जादा है कि मैं अपनी पापों का परिनाम की वजह से अपनी माता को मैंने करोडो वचनों के समान बहुत कटू कटू वचन कह दिये जो कि मेरे लिए बहुत गलत थे यह मैंने कैसे कर दिया शायद मेरे पापों का परिनाम ही था कि मैंने अपनी माता को बुरा-बुरा बोल दिया यह यह कह सकते हो कि मैंने अपनी माता को जलाया है जलाया है यह कहें कि तपाया है उनको खरी-खोटी सुना दी है तो यह मेरा दुर्भाग्य ही था तो ऐसा ही कुछ हम बढ़ेंगे इन दो पंक्टियों में शब्दार देख लीजिए ताकि आप और अच्छे समझ में आए व्याख्या इसके अलावा अग का मतलब पाप परिपाकु मने परिनाम जारेउ का मतलब बहुत जाय का मतलब जलाया है जननी माने माता काकु माने कटूवा चन अब इसकी व्याख्या सुनो देखो, सपने में भी दोश जरासा कभी भी, नहीं मैं अपनी माता को कभी भी सपने में भी जरासा दोश नहीं दे सकता, लेकिन मेरा दुरुभाग्य समुद्र से भी अत्यदिक गहरा है, यानि बहुत जादा है मेरा दुरुभाग्य, जिससे क्या हुआ, बिनु समझे, बिन अपने पापों का परिनाम जानकर मैंने बिना समझे अपने पापों का परिनाम की वजह से मैंने क्या किया अपनी माता को कटुवचन कहकर बहुत जलाया है बहुत तपाया है बहुत कुछ बुरा कह दिया है ऐसा यहां पर लिखा था आगे देखिए अब इन दो पंक्ते में क्या बता है ध्यान से सुनो भरत जी कहते हैं कि मेरा हृद्य सब और से हार गया है मतलब मैं बहुत कुछ कर करके हार चुका हूँ इससे ज़ादा मुझसे कुछ नह हो पाएगा मेरा भला तो सिरफ एक ही परकार से है अब मेरा भला एक क्या है वो एक ही तरह से है वो है कि मैं अपने गुरू को साधू समझू और मेरे शीराम और सीता जी को मैं अपना भगवान समझ लूँ बस इससे जादा मुझे मेरा भला नजर नहीं आ रहा मेरा भला मेरा अच्छा भले का परिनाम सिर्फ यही है यह बात ह मतलब परकार भले ही माने निश्ची थी भल यानि भला मोर माने मेरा मोरा मतलब मेरा गुरू गुर का मतलब गुरू गोसाई का मतलब साधू साहीब का मतलब इश्वर सियरामू सिता राम और इसके अलावा नीक का मतलब सही परिनामू परिनामू अब देखी हिंदी देखो मेरा हरिदय देखकर हारेहु हार गया है सब ओरा, सब ओर मतलब मेरा हरिदय सब ओर देखकर हार गया है एक ही परकार से, निश्चे ही एक ही परकार से मोरा मेरा भला हो सकता है भल माने भला एक ही परकार से, निश्चे थी मेरा भला हो सकता है वो एक ही परकार कौन सा है कि मैं अपने गुरू को गोसाई समझू गोसाई मतलब साधू और सियराम यानि सीता राम जी को मैं इश्वर समझ लूँ पस इस से ही जादा मेरा भला कुछ नहीं है कुछ नहीं है लागत मोही नीक परिनामू लगता है मोही मुझे नीक माने सही परिनामू मतलब परिनाम ये परिनाम मुझे सही लगता है कौन सा परिनाम कि मैं अपने गुरू को साधू समझू और सीता और राम जी को इश्वर समझ लूँ बस आगे देखिए, बच्चों काली घूंगा, क्या उत्पन नहीं कर सकती, कितने बच्चे जानते हैं इस प्रिशन का उत्तर, एक बड़ जल्दी से कमेंट करके बताओ, देखना चाता हूं कितने बच्चे, मेरी बाते बहुत ध्यान से सुन पा रहे हैं, आगे देखिए, राम जी का मिलन जहां हो रहा है, उस स्थान का नाम है, उस आश्रम का नाम है, चित्रकूट, तो उस चित्रकूट को भरत जी कहते हैं, यह है एक पवित्र स्थान है, क्यों? क्योंकि मेरे प्रभू भी यहीं है, और मेरे साधू, यानि मेरे गुरू भी यहीं है, तो इनको म साक्षी मान कर मैं ये कहना चाता हूँ कि क्या मेरा प्रेम जूट है या सच मेरा प्रेम धोखा है या सिरफ और सिरफ प्रेम ही है ये बातों मेरे गुरू और मेरे श्रीराम जी अच्छी से या अच्छी प्रकार से जानते हैं ये बात यहां इंदो पंक्ति में लिखा है सत्या और मुनी वशिष्ट जी को कहा है रहु राहु मतलब श्री राम जी अब कभी सोरी भरत जी कहते हैं कि साधु सभा में मेरे गुरू और मेरे प्रभू निकट हैं कहा है सुथल यानि इस पवित्र स्थान को इस इतने जो कि बहुत शुद है शुद कहा है क्यों? क्योंकि यहां पर मेरे गुरु और मेरे प्रभु निकट ही है इसलिए यह स्थान बहुत पवित्र है और शुद है प्रेम प्रपंचु मेरा प्रेम क्या प्रेम ही है या प्रपंचु है अर्थात चल कपट है जूट है या सत्य है ये बात जानते हैं कौन मुनी और रगुराओ अर्थात मुनी वशिष्ट जी भी जानते हैं और श्री राम भी जानते हैं कि मेरा प्रेम प्रेम है या धोका जूट है या सत्य है ये बात ये दोनों भली परकार से जानते हैं आगे देखिए भूपती मरन पेम पनुराखी जननी कुमती जगुतु सबसाखी देखी नजाही विकल महतारी जरही दुसह जर कुर्णर नारी अब इन दो पंक्तियों में क्या बताया है ध्यान से सुनो भरत जी कहते हैं कि मेरे पिता अपने प्रेम यानि अपने बेटे श्री राम जी के प्रेम में इतना मोहित थे इतना आकशित थे कि उनके अलग होते ही उन्होंने अपने प्रान त्याग दिये और मेरी माता जिनकी ब ब०्धी हो गई थी अर्थाथ अपनी बुद्धी से वो काम नहीं ले रही थी उस समय जो स्थिती थी वो ये थी कि उस समय जो बागी की माताइं हैं यानि की कौन कोशल्या और सुनित्डरा यहां तक की कह कई भी इन तीनों माताओं की हालत बहुत बुरी थी वो बहुत बिचैन थी और बिचैन तो थी इनकी लेकिन इनके साथ-साथ जो नगरवासी थे यानि आयोध्यावासी थे वो भी बहुत दुख सहन कर रहे थे ऐसा दुख जो सहन ने होने वाला था अर्थात ऐसे हन ये दुख उनको हो रहा था ऐसा ही कुछ हम पढ़ेंगे देखिए पेम नय सह सकने वाला योगए बुखार या यूं कह सकते हो दर्द पुर का मतलब नगर के और इसके अलावा नर नारी यानि वहां के लोग अब आगे देखिए यानि हिंदी व्याख्या देखिए कि भूपती, भूपती का मतलब होता है राजा लेकिन राजा कौन? राजा दश्रत की बात हो रही है राजा दश्रत जी मृत्यू के निकट हो गए किसकी वज़े से? अपने प्रेम रूपी प्राण को खोने की वज़े से यानि शीरिणाम को खोने की वज़े से वो अपने प्राण को त्याग देते हैं जननी मेरी माता, मेरी माता को कुबुधी हो गई ये बात जगतु सब साखी, मतलब ये बात सारा संसार, जगतु माने जगत, ये संसार, ये जगत सब जानता है, कौन सी दो बातें? ये बातें, मेरे पिता की और मेरी माता की, ये बातें सारा संसार जानता है, देखी नजाही, देखा नहीं जाता, वेकल माने व्याकुल, महता का मतलब माताएं कौन सी माताएं जो उनकी तीन माताएं थी तो तीनों माताओं की व्याकुलता हमसे देखी नहीं जाती देखी नहीं गई जरही जरही यानि जल रहे हैं कौन नगर के नरनारी नगर के नरनारी ऐसा दुख सहन कर रहे हैं जो उनसे सहन नहीं हो रहा वो आपके बिछडन में जल रहे हैं अर्थात दुखी हो रहे हैं ये बात इन दो पंक्तिय में लिखी थी आगे देखिए बरत जी इन सब घटनाओं का कारण अपने आपको मानते हैं कहते हैं कि इन सब चीजों का जिम्मेदार मैं हूँ ये जो अनर्थ हुआ है इसका जिम्मेदार मैं हूँ अगर मैं ना होता तो मेरी माता मेरे लिए मेरे राज्य अभिशे के लिए इतना सब कुछ नहें करती तो ये सब जो अनर्थ हो रहा है या हुआ है इन सब का जिम्मेदार मैं हूँ और ऐसा दुख अब मैं सहन कर रहा हूँ कि जब मुझे ये पता चला कि मेरे प्रभुश्री राम लक्षमन और सीता जी के साथ वन को चले गए वो भी मुनी का वेश भूशा धारन करके ऐसा जब मैंने सुना तो मेरा जो दुख था वो असहनिया था बहुत ज़्यादा मात्रा में था ये बात हम इंदो पंक्तियों पढ़ेंगे शब्दार देख लीजिए मही का मतलब मैं ही सकल माने सभी अनर्थ माने अनर्थ करमूला जिम्मेदार सो माने वेह सही माने सहन किया सुला माने दुख बन मतलब वन गवनु माने चले गए रगुनाता यानि श्री राम बेस माने वेश स्रीया माने सिता जी देखो अब इसकी हिंदी क्या बनेगी भरत जी कहते हैं कि मैं ही सभी अनर्थ का जिम्मेदार हूँ मैं ही सभी अनर्थ का जिम्मेदार हूँ So, वह मैंने ये सुनकर समझ लिया या सहन किया सब दुखों को क्या सुनकर ये नीचे वाली लाइन जो लिक्षी हुए देखो सुनी वन, सुना जब मैंने कि वन को चले गए कौन रघुना था? यानि श्री राम श्री राम जी जब वन को चले गए कैसे गए? करीब मुनीवेश मुनीवेश को करके यानि धारण करके लक्षमन जी और सीता जी के साथ यानि साथ लक्षमन और सीता जी के साथ मुनीवेश धारण करके श्रीराम वन को चले गए हैं ये जब मैंने सुना तो मैंने बहुत दुख सहन किया मतलब भरत जी कहते हैं इन सब का जिमेदार मैं हूँ और इसी लिए मुझे ये सब दुख सेहन करना पड़ रहा है बिन पानहिन पयोद ही पाई संकरू साखी रहे हू एही धाई बहुरी निहारी निसाद सने हू कुलिस कठिन और भयू ने बेहू अब इन दो पंक्ति में क्या पता है ध्यान से सुनो जिनको केवट कहते हैं नदी को पार करवाने वाद तो केवट जी के प्रती उनका जुस्त नहे था जब वो मैंने सुना उसको सुनकर भी मेरा जो हृदय है उसमें छेद नहीं हुआ मतलब मैं कितना कठोर हूँ इस बात से अंदाजा लगता है कि मैंने उनकी ये सब बाते जब सुनी कि उनके पैरों में घाओ थे इस तरह कि जब मैंने बाते सुनी तो मेरे हृदय में कुछ भी अनुभाव नहीं हुआ मेरा हृदय इतना कठोर है कि अब तक तो मैंने भी अपने प्रान त्याग देने थे इतना दुख हो जाना चाहिए था मुझे लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ मेरा हृदय कितना कठोर है ऐसा भरज्शी कहते है इन दो पंक्ते में देखिए बिन पाना ही यानि जूते या खड़ाओ भी कह सकते हो बिन जूते पैदल ही पाई चले गए संकुरू भगवान सीव साक्षी है देख रहे हैं यह घाओ यह घाओ के भगवान साक्षी है बहुरी निहारी बहुत देखा यानि बहुत देखा मैंने क्या देखा केवट के सने केवट का सने मैंने इतना देखा कुलिस वज्जर के समान मतलब मैंने इतना सने देखा उस के इस बात के साक्षी हैं, ये बात बता रहे हैं कि उनको कितना दुख हुआ होगा, ये सुनकर भी, ये सारी चीजे सुनकर भी मेरा हरिदय जीवित है, अर्थात उसमें कोई बुरा अनुभाव नहीं हुआ, इसका मतलब मैं कितना कठोर हूँ, कितना वज्र के सामान, कठिन हू अर्थात वज्र जो बहुत भयंकर हतियार होता है, कठोर होता है, वैसा ही कठोर हरिदय मेरा हो गया है, तो मेरा हरिदय इतना कठोर हो गया है, कि उसमें कुछ भी नहीं हुआ, कोई छेद नहीं हुआ, इसको देकर, केवट के सनेहें देकर, उनके घाव देकर, और ये जान बच्चों भरत जी के गुरू कौन थे एक बर चल्दी से कमेंड करके बताओ देखना चाहता हूं कितने बच्चे अभी तक भी मेरी बाते बहुत ध्यान से सुन रहे हैं चल्दी से जल्दी से जल्दी से अब आगे देखिए अब ये जो अजीब से शब्द आपको दिख रहे हैं इसकी व्याक्या आसान है बस आपको शब्दार्द आने चाहिए शब्दार्द क्या होंगे वो भी बता हूँआ लेकिन उससे पहले एक बर मुझे से सुन लो इन दो पंते में क्या कहा भरत जी कहते हैं कि ये सब मैं अपनी आखों से देख रहा हूँ और मेरे दुर्भाग्ये ने मुझे जीवित रखा है अभी तक भी जीवित हूँ मैं ये मेरा कितना बड़ा दुर्भाग्ये है मेरा दुर्भाग्ये कितना बलवान है कि मैं अभी तक जीवित हूँ अरे इतना दुख देखकर तो साप और बिच्छू जो की बहुत जहरीले होते हैं वो भी अपना जहर छोड़ दें वो भी अपना क्रोध त्याग दें वो भी इस समय में ऐसे दुख के समय में कभी क्रोध नहीं करते कभी जहर नहीं उगलते लेकिन मेरे हृदे को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा मैं आज तक अभी तक भी जीवित हूँ ये सब जान कर ये सब मेरी आँखों से देख कर तो मेरा दुर्भांगे कितना बड़ा है ऐसा ही कुछ हम बढ़ेंगे देखिए बाकी शब्दा था असान थे तो इसका जीवित का मतलब जीवित जी नहीं का मतलब जीने निर्खी माने देखा मग माने रास्ते में सापिनी बिच्छी यानि साप और बिच्छू साप और बिच्छू तरजेही त्याग देना विशम माने भयंकर और इसके अलावा बिशू का मतलब जहर तापस माने क्रोध, तीछी माने तिवर, यानि तीज, क्या लिखा है, कि अब सब आँखों से देख कर भी, मतलब मैंने अपनी आँखों से देख कर भी, मेरा जीव, मतलब जीवित होना, जीयत माने जी रहा है, मेरा जीव जीवित है, जड़ सबई सहाई, मतलब ये सब क पुछ सहन कर पाया ये मेरा कठोर भागय ही था जिसकी बज़े से मेरा जीव आज भी जीवित है था तो मैं आज भी जिन्दा हूँ मैं अपनी आखों से देख कर भी जीवित हूँ ये सब दुख देकर जिनें देखी मतलब जिनें देकर इतना दुख देकर तो रास्ते के और बिच्छू भी त्याग देते हैं क्या त्याग देते हैं अपना भयंकर तेज जहर और क्रोध अपना तेज भयंकर जहर और क्रोध त्याग देते हैं क्या देकर ऐसा देकर क्या ऐसा ये सब दुख देकर तो वो साप और बिच्छू जो रास्ते के हैं वो भी अपना में ये चीज नहीं करते और मेरा कठोर भागय ये है कि मैं जीवित हूँ इस सब को देखकर इंसान हूँ फिर भी और मेरे भ्रादाओं के साथ ये सब चीजे हो रही है फिर भी मैं ये जानकर फिर भी मैं मैं तक रहना ये सब जानकर जीवित हूँ ये मेरा कितना बड़ा देखिए तेई रगुनन्दुनू लखनूसिया अनहित लागे जाही तासुतनेत जी दुस्से है दुख देव सहावई कहाई अब इन दो पंक्ते में भरत जी कहते हैं कि शिराम लक्षमन और सीता जी जिनको ये सब शक्त्रू लगते हैं कौन माता कैकई को जिनको ये सब शक कैसे सेहन करेगा ये बात अगली दो लाइन में लिखी थी और ये रामचरित मानस से ये जो लिखा है इसका मतलब ये सब पंक्तियां रामचरित मानस जो की बहुत बड़ा गरंथ है उससे ली गई हैं देखिए इसकी शब्दार्थ तेई माने वे रगुनंदनू का मतलब रगुनंदनी यानि की शिरी राम लखनू माने लक्षमान सिया माने सीधा जी अनहित जो भला नैहो यानि बुरा या दुश्मन लागी जाही लगते हैं बस इतना ही था ये तासु माने उनके तन्या माने पुत्र उनके पुत्र कौन कैकई के पुत्र यानि भरत जी तजी त्याग दि, त्याग कर यानि छोड़ कर दुस्से है माने ऐसा है, दुख का मतलब दुख, सहावाई का मतलब सहन का ही माने कैसे सहन करेगा, दोनों लाइनों की देखो इन्दी, कि वे कौन शिरीराम, लक्षमन जी, सीता जी, ये अनहित मतलब दुश्मन लगते हैं जिनें, पुत्र, यानि माता केक ही के पुत्र, यानि भरत, दुसहै दुख, ऐसा हाई दुख को कैसे सहन करेगा, मतलग ये मुझ से सहन नहीं होगा, बच्चों, अगर आपको लग रहा हो, ये पार्ट ख़तम होगए, ये when खतम होगए, ये पोयम खतम होगे, ये जी नहीं, अभी तो आपको इसकी सब प्रसंग व्याख्या भी चाहिएगी है न, वो भी रिटन में इसके साथ साथ इसके important question, exercise question और MCQ type question यहां तक की इसका दूसरा part भी है जो की नाम है तुलसीदाजी के पद वो पद भी आपको पढ़ने होंगे लेकिन यह सारी चीजें यानि यह पांच चीजें हैं यह पांचों चीजें आपको मिलेंगी कहां एक link दिया है description box में उस link का नाम रखाए free cash course for 12th elective इस नाम से एक link मिलेगा जिसमें आपको यह पांचों चीजें कुछ इस तरह से आप देख रहे हैं इस link पर click करने से आसानी से एक ही page पर देखने को मिल जाएंगी कहीं भटकने की जूरत नहीं है लेकिन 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 उससे पहले होगा आपका इसी topic से related एक छोटा सा test देखना चाथ हो इस topic को आपने कितने अच्छे से समझा और अगर आप इस chapter को अच्छे समझ चुके हो तो आप देखे जरा किसने कितना पढ़ा पहला question आपकी screen पर ये रहा प्रस्तुत पद में मुनीनात शब्द आया है किसके लिए अभी एक बार option थोड़ी देर में लेकिन उससे पहले बच्चों हर question के बाद आपको 5 second मिलेंगे answer देने के लिए आप अपना answer comment करते रहे न और में देखना चाहता हूं किसके कितने answer ठीक हुए प्रस्तुत पद में मुनीनात शब्द आया है आपके option आपकी screen पर ये रहे गुरू विश्वा मित्र के लिए option B गुरू वश्ष्ष्ट के लिए option C राजा जनक के लिए option D राम के लिए आपके 5 second चुरोते हैं अब 5 4, 3, 2, 1 0 सही उतरा option B गुरू वश्ष्ष्ट के लिए चले बच्चों अगले परशन की तरह बगला परशन भरत के लिए तर किसके दर्शन से त्रिक्त नहीं हुए थे आपके option वशिष्ट मुनी के B कह कही के C स्वामी श्री राम के D स्वाम के 5, 4, 3, 2, 1 0 सही उतरा option C स्वामी श्री राम के लिए बच्चों अगले परशन की तरह बगला परशन भरत की मनोदशा कैसी थी आपके option A प्रसंचित B शिशिला C मायूस D आत्म गलानी परख 5, 4, 3, 2, 1 0 सही उतरा option D आत्म गलानी परख यानि गिल्टी महसूस हो रही थी चलिए अगले परशन की तरह भरत ने चित्रकुट की सभामे किस विशय पर बोला आपके option A वन जीवन के बारे में B अपने और राम के सनहे के बारे में C वन वास के दोरान घटित हुई घटनाओ के बारे में D वशिष्ट मुनी की महिमा के बारे में 5, 4, 3, 2, 1, 0 सही उतरा option B तो बच्चों यह है आपका report card ध्यान से देख लीजिए पढ़ लीजिए और हाँ आपके total माक्स किते हैं यह comment करना मत बोलना और आपकी class related एक free crash course आगया जो की बिल्कुल free है लिंक आपको description वे सब से उपर मिल जाएगा इस link में आपको A to Z सले बस एक ही page पर देखने को मिल जाएगा कहीं भटकने की जुरूत नहीं पड़ेगी तो वो जरूर देखना और अगर आपको उसे personal बातचीत करनी है तो सभी social medical link description box में है आदे यह बातचीत करते हैं शुक्रिया धन्यवाद